मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 20 जुलाई के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 माह चल रहा है सावन का, तिथि कृष्ण पक्ष की अमावस्या की तिथि है, सोमवार का दिन है, सोमवती अमावस्या का योग बन रहा है, नक्षत्र है पुनर्वसु, योग है हर्षण और करण है चतुष्पाद। अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो सोमवार का व्रत, हरियाली अमावस्या, सोमवती अमावस्या का योग आज बन रहा है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार उत्तम रहेगा, संतान सुख की प्राप्ति होगी। शनि वज्र पंजर कवचम का पाठ करें और जल्दीबाजी में कोई काम न करें। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज मेहनत करने से कार्य में विशेष सफलता मिलेगी। सभी प्रकार के कार्य सिद्ध होने के योग आपके लिए बनते हैं। ओम स्वयं सिद्धाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी की निंदा करने से आप बचें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए विद्यार्थियों का अध्ययन में मन लगेगा। सच्चे मित्र आपके सहयोग के लिए आज तत्पर रहेंगे। ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। मानसिक थकान और उदासीनता को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना चाहिए। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार में प्रगति के योग बनते हैं। भाग्य आपके हित में बन रहा है। दिन कुल मिलाकर के शुभ कहा जा सकता है। ओम शाश्वताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और यात्रा करने से आप बचें। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए कोई भी दुस्साहसी कार्य करने से यानी रिस्क वाला काम करने से आज बचना होगा। ओम शांताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करिए और क्रोध करने से बचिए। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए कोशिशें आपको लगातार जारी रखनी होंगी। वाहन आदि का सुख मिलने के योग दिखते हैं। ओम शक्ति संयुक्ताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और निवेश से आप बचें। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए किसी नए कार्य के प्रारंभ की योजना बनेगी। किसी अनजान व्यक्ति की बातों में आकर के आपको रुपए पैसे का कोई बड़ा रिस्क लेने से बचना होगा। ओम वीत भयाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और झूठ बोलने से बचें। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए विरोधी पक्ष से परेशानी होगी और कई सारे जरूरी काम आज रुक भी सकते हैं। ओम शूर्पकर्णाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और परिश्रम से आप पीछे न हटें। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए पारिवारिक माहौल सुखमय रहेगा, प्रसन्नता रहेगी, सकारात्मक आज आपको रहना चाहिए, पॉजिटिव थॉट्स रखने चाहिए। ओम श्री कंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। परिवार की बात या सुझाव को आप अनदेखा बिल्कुल न करें। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आज संतान का पूरा पूरा सहयोग आपको मिलेगा, पारिवारिक सुख मिलेगा। किसी पुरानी रुकी हुई योजना को मूर्त रूप देने के लिए आज आपके पास समय अच्छा अवसर आपको आज मिलेगा। ओम शुद्धाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और ज्यादा बोलने से बचना होगा।
कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए न्यायालय मामलों में सफलता मिलेगी। आज का दिन आपके लिए शुभ बनता है। ओम श्री कराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और व्यर्थ की बातों में खुद को लगा करके अपना बहुमूल्य समय आप नष्ट न करें। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए ऑफिस में काम का भार आज बहुत ज़्यादा रहेगा, जिसके चलते तनाव और थकान आपको हो सकती है। तो ऐसे में पॉजिटिव रहना चाहिए और तनाव से बचना चाहिए। ओम विबुधेश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी भी व्यक्ति का आप दिल ना दुखाएं। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा पारद शिवलिंग की, जो मरकरी वाला पारे वाला शिवलिंग होता है उसकी पहचान क्या है, उसको पहचान करने की विधि क्या है, पारद शिवलिंग की पूजा से जल्द ही आपकी मनोकामनाएं कैसे पूरी हो सकती हैं, क्या है उसके पीछे कारण। और इस एपिसोड को करने का आज कारण ही यही बना कि बहुत सारे लोग बार बार ये पूछ रहे हैं कि आप पारद शिवलिंग के बारे में बताइए। हालांकि इसके पहले भी मैंने बहुत सारे एपिसोड्स में चर्चा की है, लेकिन नए दर्शक हर दिन जुड़ते रहते हैं, ज़रूरी नहीं कि उन्होंने पुराने एपिसोड देखे हों। तो आज हम लोग इस बारे में चर्चा करने जा रहे हैं कि पारद शिवलिंग का महत्व क्या है और कैसे आप उसको पहचान सकते हैं कि ये असली है या नकली है। दोस्तों सावन का महीना चल रहा है और इस माह में भगवान शिव की पूजा आराधना करने का, शिवलिंग की पूजा आराधना करने का विशेष महत्व है। सामान्यतः मंदिरों में पत्थर के शिवलिंग दिखाई देते हैं, लेकिन घर में रखने के लिए कई प्रकार के धातुओं के शिवलिंग बाजार में उपलब्ध होते हैं। हमारे शास्त्रों के अनुसार किसी भी धातु का छोटा सा शिवलिंग ही आप घर में रख सकते हैं। अलग अलग धातुओं में पारद शिवलिंग का विशेष महत्व है। इस शिवलिंग की पूजा से भक्त की सभी प्रकार की मनोकामनाएं शीघ्र ही पूरी होती हैं। पारद शिवलिंग घर में रखने से वास्तु दोष दूर होता है। तो इसके से, से जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारियां, बहुत सारी ज्ञान की बातें मैं आपको बताने जा रहा हूं। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आप चाहें तो अपने घर में स्फटिक का शिवलिंग भी रख सकते हैं और जो नर्मदेश्वर होता है वो भी रख सकते हैं। और कोई भी शिवलिंग अगर आप अपने घर में रखते हैं, प्रतिष्ठित करते हैं, तो वो अंगुष्ठ प्रमाण से, अंगूठे का जो पहले ऊपर का पोर है, इससे बड़ा शिवलिंग नहीं होना चाहिए। जो शिवलिंग का जो स्वरूप है उसके नीचे का अर्घा बड़ा हो सकता है, लेकिन जो शिवलिंग है वो इससे बड़ा नहीं होना चाहिए। अगर इससे बड़ा शिवलिंग होगा तो फिर आपके लिए बहुत आ, मुश्किल उत्पन्न हो सकती है अगर ऐसे शिवलिंग को आप घर में रखते हैं। और शिवलिंग जब आप घर में रखते हैं, वो कोई भी शिवलिंग हो, पारद हो, स्फटिक हो, नर्मदेश्वर हो, किसी भी तरीके का शिवलिंग हो, जब शिवलिंग आप घर में रखते हैं तो उनकी प्राण प्रतिष्ठा करना और उनके नियमों का पालन करना। और कुछ शिवलिंग जैसे पारद शिवलिंग हुए, स्फटिक के शिवलिंग हो गए, नर्मदेश्वर हो गए, इसे स्वयं सिद्ध कहा गया, स्वयं ये प्रतिष्ठित होते हैं, तो इनको स्थापित करने की, प्रतिष्ठा करने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन उनको रखने के बाद उनके नियम का पालन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नियम का पालन नहीं कर सकते, रोज उन पर दूध और जल नहीं चढ़ा सकते, दूध को भूल जाइए, अगर रोज सिर्फ जल नहीं चढ़ा सकते तब आपको शिवलिंग नहीं रखना चाहिए। अगर आप शौक शौक में रख लेते हैं और उनके नियम का पालन नहीं कर पाते हैं तो फिर भयंकर और गंभीर परिणाम भुगतने के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। और कौन सा शिवलिंग घर में रखें और कौन सा शिवलिंग ना रखें, घर में शिवलिंग क्यों ना रखें, इससे भी रिलेटेड मैंने दो तीन एपिसोड किए हुए हैं, पुराने समय में टीवी शोज किए हुए हैं जिन पर लाखों लाख हिट्स हैं और जिन वीडियोस को देख करके लोगों को बुद्धि आई कि घर में शिवलिंग क्यों रखना चाहिए और क्यों नहीं रखना चाहिए, अगर रखते हैं तो किन नियमों का पालन करना चाहिए, तो उन एपिसोड्स को भी आप मेरे चैनल में देखिएगा ज़रूर। शिव महापुराण के अनुसार करोड़ों शिवलिंग की पूजा करने से जो फल प्राप्त होता है उससे भी करोड़ गुना ज्यादा फल प्राप्त होता है पारद शिवलिंग की पूजा और दर्शन करने से। पारद शिवलिंग के स्पर्श मात्र से भी सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिल जाती है। पारद शिवलिंग बनाना बहुत ही मुश्किल काम है। सबसे पहले पारे को साफ किया जाता है, इसके लिए अष्ट संस्कार किए जाते हैं। इसके बाद कई औषधियों को मिला करके तरल पारे को, जो लिक्विड होता है, लिक्विड मेटल पारा माना गया है, बताया गया है, उसको बांधा जाता है, उसको ठोस बनाया जाता है। अष्ट संस्कार में करीब छह महीने लगते हैं। इसके बाद शेष क्रियाओं में दो तीन महीने का समय लग जाता है, तब जाकर के पारद शिवलिंग बन करके तैयार होता है। और पारे के बारे में बता दूं, हमारे शास्त्र में ये कहते हैं कि मरकरी पारा जो है भगवान शिव का वीर्य है, भगवान शिव का स्पर्म है वो, इसलिए उसकी पूजा का महत्व हमारे शास्त्रों में ज्यादा बताया गया। ध्यान ये रखना चाहिए कि घर में हाथ के अंगूठे से के पहले भाग से बड़ा शिवलिंग आप कभी भी ना रखें। जहां शिवलिंग रखा हो वहां साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। रोज सुबह शाम शिवलिंग के पास दीपक जलाएं, भोग लगाएं। घर में कलह क्लेश, लड़ाई झगड़ा आपको करने से बचना चाहिए और शिव जी के मंत्रों का जाप जो है वो निरंतर होना चाहिए। घर में रोज एक बार कम से कम शिव मंत्र का जाप हो। शिव जी की पूजा का सर्वश्रेष्ठ तरीका है शिवलिंग की पूजा करना। आ, आपको मैंने पहले बताया कि शिवलिंग की उत्पत्ति कैसे हुई और इसकी महान महिमा क्या है। हमारे एपिसोड में आप देखेंगे तो हम लोगों ने इसके बारे में चर्चा कर रखी है महाशिवरात्रि के एपिसोड में कि शिवलिंग की उत्पत्ति हुई कैसे। शिवलिंग एक, एक विशेष प्रकार का और विशेष समय में जो शिवलिंग निर्माण किया जाता है उसे पारद शिवलिंग कहते हैं। यह पारे से निर्मित होता है। पारद शिवलिंग की महिमा और महत्व शैव भक्तों में बहुत ज्यादा मानी जाती है। शास्त्रों में बताया गया कि इस शिवलिंग की पूजा करने से करोड़ों शिवलिंग की पूजा के बराबर की पुण्य की प्राप्ति होती है। पारद शिवलिंग को घर में स्थापित करके आप नित्य पूजा द्वारा शिव की अपार कृपा प्राप्त करके जीवन को धन्य बना सकते हैं। पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि आपके द्वारा स्थापित पारद शिवलिंग असली होना चाहिए। तो ये जानना जरूरी है कि पारद शिवलिंग की सत्यता की पहचान आप कैसे कर सकते हैं। यदि पारद शिवलिंग की गुणवत्ता पर आपको संदेह है तो आपको उसे अपने घर में स्थापित नहीं करना चाहिए।
पारद शिवलिंग का निर्माण क्रमशः तीन मुख्य धातुओं के रासायनिक संयोग से होता है, वो है पारा, मरकरी और कार्बन मनीफेन, मैग्नीशियम जिसे कहते हैं। इसमें 70 परसेंट पारा, 15 परसेंट मैग्नीशियम और 10 परसेंट कार्बन होता है और 5 परसेंट पोटेशियम कार्बोनेट को मिलाकर के एक विशेष विधि और विशेष समय पर महानुभावों द्वारा ये निर्मित किया जाता है। सबसे अच्छी विधि यह है कि यदि आप पारद शिवलिंग का संपर्क सोने से कराएंगे और सोने की मात्रा कम होने लगे तो शिवलिंग शुद्ध है, ये पारद जो है वो एकदम परफेक्ट, एकदम सही है, ये आपको समझ लेना चाहिए। यानी सोना खाता है, पारद का जो भी होता है, अगर शिवलिंग पारद का बना हुआ है तो उसको सोना अगर आप उसके पास रखेंगे तो वो खाना शुरू कर देगा, तो वो आप समझ लीजिए कि वो सही है। सोना कम होता जाता है, पारद के शिवलिंग का वजन भी तनिक भी, वजन में तनिक भी बढ़ोतरी नहीं होती। सोना कम हो जाएगा लेकिन जो पारद का शिवलिंग था उसका वेट नहीं बढ़ेगा। ऐसा नहीं कि वो सोना उसमें समाहित हो गया और उसका वजन बढ़ गया, ऐसा नहीं होता है। तब आप समझ लीजिए कि आपका जो शिवलिंग है वो बिल्कुल सही है। अगर पारद शिवलिंग को हथेली से घिसा जाए तो काली लकीर नहीं पड़नी चाहिए। हथेली पे काली लकीर अगर आ जाती है तो समझ लीजिए कि ये नकली, और अगर हथेली पर काली लकीर नहीं पड़ रही है तो समझ लीजिए कि वो शिवलिंग सही है, असली है। जब पारद शिवलिंग को जल में रख करके धूप में रखा जाता है तो कुछ समय के बाद पारद शिवलिंग पर शुद्ध स्वर्ण जैसी आभा आ जाती है। अगर लैब में टेस्ट करवाने पर टेस्ट रिपोर्ट में जस्ता यानी जिंक, सिक्का यानी लेड और कलई यानी टिन, ये धातुएं आ जाएं तो पारद शिवलिंग नकली और दोषयुक्त होता है, क्योंकि रसायन में, रसायन शास्त्र में, केमिस्ट्री में इन धातुओं को पारद के दोष को बताया गया। अगर ये उसमें ये मेटल्स पाए जाते हैं तो वो मरकरी का दोष उत्पन्न करते हैं। तो ऐसे शिवलिंग की पूजा आराधना करने से आपको दोष लगेगा, फिर आपका ये जो शिवलिंग है वो शुद्ध नहीं माना जाएगा। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्रीय जानकारियां, ज्ञान की बातें जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वो निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो। जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है।
यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें।
Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।